Welcome to Funn Music channel. मेरा नाम है sajidkhan. आज की क्लास में मैं आपको बताने वाला हूँ मैक्रोज़ के बारे में। तो बेसिकली मैक्रोज़ है क्या? हम कोई भी डॉ यूज़ करते हैं, सब में हमारे पास टूल्स हैं एडिटिंग के लिए, MIDI file management, audio file management, हमारे पास कमांड्स हैं। जैसे इस लूप को अगर मुझे कट करके पेस्ट करना है तो मैं यहाँ डबल क्लिक करूँगा, ये एक कमांड है। पेस्ट करना है तो मैं इसे कॉपी करूँगा, कंट्रोल सी, यहाँ पेस्ट करना है, कर्सर यहाँ ले जाके मैं कंट्रोल वी पेस्ट कर दूँगा। तो ये जो एडिट हम कर रहे हैं सीरीज़ ऑफ कमांड्स, मैक्रो क्या करता है, इन सीरीज़ ऑफ कमांड्स को एक सिंगल कमांड में कन्वर्ट कर देता है। तो चलिए देखते हैं मैक्रोज। ये है मैक्रोज बटन, इस पर हम क्लिक करेंगे, ये हमारा मैक्रोज विंडो आ गया। तो सबसे पहला है ग्लोबल। एडिट ऑप्शन में हमारे पास है एक्शन। अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो आप देख सकते हो कितने सारे कमांड्स हैं हमारे पास जो हम यूज़ कर सकते हैं एडिटिंग में। डिटेल में अगर आपको जानना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपको सारे कमांड्स कैसे यूज़ करने हैं बताऊंगा। फ़िलहाल कुछ कमांड जो हम यूज़ कर सकते हैं और आपका वर्क फ्लो काफ़ी इम्प्रूव हो जाएगा, काफ़ी टाइम बचेगा। तो मैं पहले आता हूँ नेमिंग पे। नेम सिंपल है, अगर मुझे इस फाइल का नाम चेंज करना है तो मैं यहाँ इवेंट में आके डबल क्लिक करके सपोज मुझे किक डालना है तो मैं रीनेम कर दूंगा किक एंटर। तो ये भी कमांड्स इसे सेलेक्ट किया, यहाँ पर डबल क्लिक करके नाम डाला। नेमिंग क्या करता है, मैं अंडू करता हूँ। मैंने सेलेक्ट किया, नेम पे गया, ड्रम्स किक, इसमें मुझे टाइप नहीं करना पड़ा, दो क्लिक में मैंने रीनेम कर लिया। और कोई भी पार्ट, अब ये है सेकंड है, इसे मुझे स्नेयर करना है, स्नेयर कर दिया। ये दोनों सेलेक्ट करके ड्रम्स लूप, दोनों लूप, काफ़ी सारे नेम ऑलरेडी डाले हुए हैं। और अगर आपको अपने पास से कुछ नाम डालना है तो उसके लिए आप एडिट नेम्स में जा सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो वोकल्स में lead vox, male rap, female rap, vocal double, ad-lib, ये सब ऑप्शन है हमारे पास। मुझे ऐड करना है लीड वॉक्स मेल, तो मैं मेल एंटर करूँगा। दूसरा लीड वॉक्स फीमेल। फाइल में सेव कर देंगे। अभी हम देखेंगे तो हमें यहाँ नहीं शो करेगा, लीड बॉक्स ही शो कर रहा है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, रीलोड नेम्स क्लिक किया। अब वोकल्स में जाएंगे तो आप देख सकते हो लीड बॉक्स मेल आ गया, लीड बॉक्स फीमेल आ गया। तो ये मुझे सिंगल टाइम ही करना है, जितने भी नेम मैं ऐड करूँगा वो सब किसी भी प्रोजेक्ट में कर सकता हूँ। तो ये था नेम्स। अंडू रीडू, ये भी सिंगल क्लिक हमारे पास है। तो अगर मैंने सपोज ये कट किया और मुझे अंडू करना है, मैंने अंडू यहीं से कर सकता हूँ। Redo, undo, redo. Next option है हमारे पास स्प्लिट। तो स्प्लिट लूप, आप इसका भी शॉर्टकट दे सकते हो। जितने भी बटन्स हैं, सीरीज़ ऑफ कमांड्स का एक सिंगल बटन है। और studio one में ये जितने भी बटन्स हैं, जितने भी कमांड्स हैं, मैक्रोज हैं, सबको हम शॉर्टकट दे सकते हैं। तो जैसे इसको मैंने दिया हुआ है स्प्लिट लूप को, यहाँ पर है कंट्रोल शिफ्ट एक्स, एक लूप सेलेक्ट करता हूँ यहाँ से यहाँ तक, स्प्लिट लूप पे क्लिक करूँगा, मेरा लूप स्प्लिट हो गया। और अगर मैं शॉर्टकट यूज़ करूँ, control shift X, same thing, split loop. Next है स्प्लिट रेंज। तो जितना रेंज मैंने सेलेक्ट किया है इतना रेंज स्प्लिट। इसका है कंट्रोल अल्ट एक्स। तो अगर मुझे शॉर्टकट यूज़ करना है कंट्रोल अल्ट एक्स। नेक्स्ट है कर्सर। तो जहाँ भी मेरा कर्सर है, ये चैनल सेलेक्टेड है तो कर्सर मेरा जहाँ भी होगा पर्टिकुलर इस फाइल को एडिट करेगा। और अगर मुझे सब करना है तो कंट्रोल ए शॉर्टकट मेरे पास है कर्सर, सारी फाइल्स इसने कट कर दी। नेक्स्ट है जूम। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है हमें जूमिंग में मोस्टली। अभी जैसे जूम इन, जूम आउट, दस बारह कीज़ के बाद मैं इतना नेविगेट कर पाऊँगा। तो उसके लिए हमारे पास मैक्रोज है जूम टू सिलेक्शन, पहला इसका शॉर्टकट है शिफ्ट एस। तो मान लो मैं जूम्ड आउट हूँ फुल, और फुल ट्रैक्स यहाँ मेरे पास है, और मुझे ये ट्रैक अगर मैं इसे डुप्लीकेट कर देता हूँ तो मुझे पर्टिकुलर ये फ़ाइल एडिट करनी है, तो सेलेक्ट पे क्लिक किया, यही फाइल मैं ईज़िली एडिट कर सकता हूँ। एडिट करने के बाद सेलेक्ट पे क्लिक करूँगा, नॉर्मल व्यू, ये भी काफ़ी हैंडी फीचर है। Shift S, shift S. Zoom to loop selection, इसका शॉर्टकट शिफ्ट एल। जैसे लूप है तो लूप का शॉर्टकट ऐड करना है तो studio one में जाएंगे, कीबोर्ड शॉर्टकट, यहाँ पे सर्च करेंगे loop, zoom, zoom to loop, यह आ गया इसका शॉर्टकट शिफ्ट एल। अगर आपने नहीं डाला है तो यहाँ पर शिफ्ट एल या जो भी शॉर्टकट आपको चाहिए यहाँ डालकर असाइन कर देंगे, ओके कर देंगे, शॉर्टकट हमारा आ जाएगा। नेक्स्ट है ओवरव्यू। तो सिंगल क्लिक ओवरव्यू, जितने भी ट्रैक्स आपके हैं वो सब फिल कर देंगे इस विंडो को बेसिकली। उनमें से और सपोज इतना बड़ा प्रोजेक्ट है और मैं यहाँ हूँ, एडिट कर रहा हूँ, या मुझे अभी सारी फाइल्स देखनी है, सारे ट्रैक्स, फुल ट्रैक का व्यू देखना है, तो जूम ओवरव्यू, मेरा पूरा ट्रैक जितने भी फाइल्स हैं, अभी कॉपी ट्रैक भी मेरे पास है, अगर मैं इसे करता हूँ तो आप देख सकते हो ये कॉपी कर देगा। तो अब मैं अगर ओवरव्यू पे क्लिक करूँ, सारे चैनल्स, सारे इवेंट्स विंडो में कभी भी देख सकते हैं हम। और अगर मैं सपोज इस व्यू में हूँ, टॉगल हमारे पास है, इसका शॉर्टकट है जी, तो जो पहले व्यू था Z, second view, overview, Z, overview. Next track heights, small, medium, large, जैसा व्यू हमें चाहिए चूज़ कर सकते हैं। मैं अंडू कर देता हूँ वापस। प्लीज। नेक्स्ट है प्ले सेलेक्ट इन लूप, ये भी मल्टीपल कमांड्स का सेट है। तो सपोज़ ये फाइल है, मुझे इसे लूप करना है, तो लूप करने के लिए पी मैंने प्रेस किया। अगर शॉर्टकट्स का वीडियो आप देखोगे तो मैं पहले बना चुका हूँ, उसमें डिटेल में मैंने शॉर्टकट्स के बारे में बताया है। तो ये लूप सेलेक्ट किया, पी सेलेक्ट किया, लूप आ गया। अब मैं इसे लूप ऑन करूँगा और मैं यहाँ जाऊँगा सुनने के लिए, मुझे इसको लूप में सुनना है। तो तो कितने कमांड्स लगे? Select, then P, then loop on, then cursor shift and play, five commands loop करके सुनने के लिए। तो ये जो सेट है ये फाइव कमांड का सिंगल सेट है। तो एग्जांपल ये लूप मुझे सुनना है, मैं प्ले सेलेक्ट इन लूप, ये फाइल सेलेक्ट करनी है, ये सुनना है, ये सुनना है। तो कोई भी पार्ट अपने सॉन्ग में मैं सेलेक्ट करके लूप करके एक क्लिक में सुन सकता हूँ। इसका भी मैंने शॉर्टकट डाला है, कंट्रोल अल्ट पी। शॉर्टकट अगर मुझे यूज़ करना है तो मैं सेलेक्ट करूँगा कंट्रोल अल्ट पी। तो आपको जो इजी लगता है, शॉर्टकट या क्लिक, सिंगल क्लिक या सिंगल शॉर्टकट, दोनों यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है कॉपी ट्रैक, जो अभी मैंने आपको दिखाया। कोई भी ट्रैक है, चैनल है, हमें नॉर्मली अगर इसको कॉपी करना है तो राइट क्लिक करके डुप्लीकेट ट्रैक कंप्लीट या डुप्लीकेट ट्रैक हमें सेलेक्ट करना पड़ता है। डुप्लीकेट ट्रैक सिर्फ ट्रैक सेटिंग के साथ आएगा, duplicate track complete with regions आएगा। तो इसमें भी दो कमांड है, या हम सिंगल क्लिक में ऐड कर सकते हैं। ऑल इफेक्ट्स ऑफ, जितने भी इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे ये मैंने तीन इफ़ेक्ट डाले हुए हैं, अलग-अलग चैनल पे अलग-अलग इफ़ेक्ट है। तो नॉर्मली अगर मुझे विदाउट इफ़ेक्ट सुनना है तो मैं सबको एक एक करके ऑफ़ कर सकता हूँ। दूसरा ऑप्शन मेरे पास है सारे ट्रैक सेलेक्ट करके first track and last track shift hold करके और सिंगल क्लिक ऑन ऑफ ऐसे कर सकता हूँ। लेकिन चार पांच कमांड मुझे यूज़ करने पड़ेंगे। और अगर हमारे पास मैक्रो है, जैसे कि ये, अभी तो मैंने सिर्फ यही ऑफ़ की है, जो मास्टर के जो है ये ऑन थे, ये भी ऑन ऑफ हो रहे हैं। नेक्स्ट है सॉन्ग फोल्डर। सॉन्ग का फोल्डर में जाने के लिए कहाँ पर हमारा प्रोजेक्ट है, हम डायरेक्ट यहाँ से जा सकते हैं। लास्ट है प्लगइन मैनेजर।
हमारी जितनी भी प्लगइन्स हैं, कौन कौन से फॉर्मेट्स की प्लगइन्स हैं, अगर हमें देखनी है सिर्फ रिवायर नेटिव प्लगइन्स, ये सिर्फ studio one की प्लगइन्स, रिवायर प्लगइन्स, वेव्स का rewire, V S T two and V S T three. और ये वेंडर्स हैं, जो जो प्लगइन्स मैंने इंस्टॉल किए हैं वेंडर्स के नाम है। ब्लॉक लिस्ट, कोई प्लगइन एरर दे रही है या इसने studio one ने ब्लॉक किया है तो वो सब यहाँ शो करेंगे। हम खुद भी ब्लॉक कर सकते हैं किसी भी प्लगइन को, simple drag and drop block list में वो प्लगइन ब्लॉक हो जाएगी। तो ये था ग्लोबल। अब आते हैं ऑडियो एडिटिंग। ऑडियो एडिटिंग के लिए ये पहले से ही हमारे पास हैं और इसमें न्यू कमांड्स हम ऐड कर सकते हैं किसी भी कैटेगरी में। तो सबसे पहले है इवेंट एडिटिंग, इसे हम इवेंट बोलते हैं। तो पहला है minus three D B volume. हमें नॉर्मली अगर थ्री डी बी कम करना है तो यहाँ से करने के लिए तो बहुत प्रॉब्लम होता है क्योंकि एग्जैक्ट थ्री डी बी या टू डी बी। दूसरा ऑप्शन है हमारे पास यहाँ single click minus three minus three D B, तीन चार क्लिक करना पड़ा, अंडू, यहाँ से हम सिंगल क्लिक में कर सकते हैं। तो मैंने इसका भी शॉर्टकट डाला हुआ है, आप देख सकते हो माइनस एंड प्लस का जो साइन है कीबोर्ड पे। तो मैं सिंपल अगर मुझे कम करना है gain minus plus plus three D B minus three D B. Normalize and peak minus twelve D B, तो ये भी कमांड इसमें ऐड किया हुआ है। तो ये जो भी ट्रैक आपका होगा माइनस ट्वेल्व डी बी पे उसको पीक लेवल नॉर्मलाइज कर देगा। अंडू, क्लोज गैप्स, अगर आपके पास मल्टीपल फाइल्स हैं और बीच में गैप्स हैं, मैं गैप बनाता हूँ यहाँ पे, अभी सपोज ये गैप है तो सेलेक्ट क्लोज गैप्स, तो उसने बेसिकली क्या किया, फाइल शिफ्ट कर दिया। नेक्स्ट है मर्ज। मर्ज क्या करता है बेसिकली, अगर ये चार लूप्स हैं या हमारे पास स्लाइसेस हैं, मैं इवेंट स्प्लिट एट ग्रिड अगर करता हूँ तो अब जैसे तो ये सिक्सटीन के इसने पूरा स्प्लिट कर दिया। तो हम क्या कर सकते हैं इसे? मर्ज इवेंट, इसका शॉर्टकट है डब्लू। अब ये सिंगल फाइल इसने क्रिएट कर दी। अब मूव करने के लिए हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसका आप साइन भी दे सकते हो, यहाँ पर इसका साइन आ गया, ये जो चेन का साइन है, मीनिंग ये मर्ज किया हुआ इवेंट है। इस पर डबल क्लिक करेंगे, अंदर सारे स्लाइसेस हमारे शो करेगा। जेड प्रेस किया, वापस मैं व्यू में आ गया, नॉर्मल व्यू पे। जेड हमारा था टॉगल पे। नेक्स्ट है रिवर्स। रिवर्स कोई भी रूप हमें रिवर्स करना है, साउंड रिवर्स करना है, तो उसका भी शॉर्टकट है कंट्रोल आर, क्लिक भी कर सकते हैं। ये रिवर्स हो गया, Again reverse. Cut to cursor, तो इसने बेसिकली क्या किया, कट भी किया प्लस पहले का जो इवेंट था उसे सेलेक्ट करके डिलीट भी कर दिया। ये कट प्लस स्टार्टिंग का डिलीट करने के लिए ऑप्शन है। नेक्स्ट है लेयर्स। लेयर्स भी काफ़ी अच्छा फीचर है हमारे पास। अगर मैं सिर्फ ये दो लूप प्ले करूं, एक ऑप्शन है, सपोज ये लूप दूसरा ऑप्शन मुझे चाहिए, अब मुझे या तो ये रखना है या तो ये रखना है। तो सुनने के लिए नॉर्मली हम क्या करेंगे, एक को म्यूट करेंगे या फिर इसे म्यूट करेंगे। तो studio one में हमारे पास हैं ट्रैक लेयर्स, जो कि हम यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं एक नया लेयर ऐड कर देता हूँ, इसको मैं डाल देता हूँ ऑप्शन टू। तो ये सब चला गया, ये सब है, ये ऑप्शन टू की लेयर में हूँ। इस लूप को यहाँ डाल दूँगा। अब मेरे पास ऑप्शन है तो दो लेयर्स में दो अलग अलग लूप, तो मैं चेंज कर सकता हूँ इन्हें, प्रीवियस नेक्स्ट लेयर। वैसे अगर थर्ड ऑप्शन मुझे चाहिए, ऐड लेयर ऑप्शन थ्री, Third option, again first layer, second, third, five layers एक साथ में ऐड करके फाइव ऑप्शन में सुन सकता हूँ। यहाँ पे भी क्लिक करके हम चेंज कर सकते हैं, सेलेक्ट लेयर, ऑप्शन टू, तो हम शॉर्टकट से भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है बाउंस। अगर ये फाइल्स मुझे बाउंस करना है, बाउंस, ये सिंगल फाइल हो गया, नॉर्मल। नेक्स्ट है मिक्स सिलेक्शन। अभी बाउंस में और मिक्स सिलेक्शन में डिफरेंस क्या है? जैसे किक है और मैंने इसे कंप्रेस किया है, तो अगर मैं इसे बाउंस करता हूँ, जिसका शॉर्टकट है कंट्रोल बी, अब देख सकते हो इसने बाउंस कर दिया और ये वैसा ही है, तो ये रीजन बाउंस हुआ। अगर मिक्स सिलेक्शन करते हैं तो इसने इसको बाउंस करके न्यू ट्रैक ऐड कर दिया, तो ये कंप्रेस वाला सिग्नल। तो बाउंस जो है रीजन बाउंस करता है, मिक्स सिलेक्शन पूरे चैनल के साथ बाउंस करता है। अगर मैं ये इन दोनों को सेलेक्ट करके मिक्स सिलेक्शन करूं तो आप देख सकते हो इन्होंने दोनों का बाउंस कर दिया। तो मल्टीपल चैनल्स भी हम बाउंस नहीं कर सकते। बाउंस हम करेंगे तो ये फोर चारों को डिफरेंट डिफरेंट बाउंस करेगा। अगर मैं ये चारों ट्रैक सेलेक्ट करके बाउंस करता हूँ तो आप देख सकते हो इसने बाउंस किया, लेकिन सबको सेपरेट। मिक्स सिलेक्शन इस सबको एक साथ मर्ज करके न्यू ट्रैक क्रिएट कर दिया। तो नेक्स्ट है इवेंट इफेक्ट्स। तो इवेंट इफेक्ट्स बेसिकली ये रेंडर करने के लिए है। अगर हमने कोई इवेंट इफेक्ट यूज़ किया है, मैं एक रिवर्ब यूज़ करता हूँ। अभी अगर मैं इसको छोड़ूंगा तो ये चैनल में जाएगा, लेकिन मैं ऑप्शन होल्ड करूँगा तो ऐड इवेंट इफेक्ट्स आ गया। अब मैं छोड़ दूँगा तो ये रिवर्ब सिर्फ इस पर्टिकुलर रीजन पे आएगा, बाकी सब चैनल और बाकी रीजन्स पे रिवर्ब नहीं आएगा। तो सोलो करके सुनते हैं।
तो ये इफेक्ट मैंने ऐड कर दिया, इवेंट इफेक्ट्स रेंडर। अब इसने ये रेंडर कर दिया। ये हम यहाँ से भी कर सकते हैं, रेंडर पे क्लिक करेंगे तो रेंडर हो जाएगा। और जैसे ये रिवर्ब है तो इसमें मैं अगर टेल ऐड करूँ थ्री सेकंड का, अब बाउंस किया तो टेल भी आ गया। अभी लूप ऑफ करके सुनते हैं। नेक्स्ट है ट्रांजिएंट्स। बैंड मार्कर्स जब हम यूज़ करते हैं फाइल अलाइनमेंट के लिए, ये तब काम आएगा। अब देख सकते हो इसने कट करके ऑटोमेटिकली सिंक भी कर दिया। अंडू करता हूँ मैं, इसने क्या क्या किया वो देखते हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सिक्स कमांड का काम इसने सिंगल क्लिक में कर दिया। इसने किया क्या, यह है बैंड टूल। तो सबसे पहले हमें बैंड मार्कर्स पर क्लिक करना है और ये बैंड मार्कर का सिलेक्शन। अब इसको एनालाइज किया, तीन क्लिक। एनालाइज करने के बाद ये शो कर रहा है ग्रिड में कहाँ इसने ये लिया है स्टार्ट पॉइंट। ये मैनुअली अलाइन एडिट करके हम इसे टाइमिंग में, प्रॉपर टाइमिंग में लेके आते हैं बैंड मार्कर के थ्रू। बैंड मार्कर्स तो ऑफ कर देते हैं। ये देखिए इसने स्कैन किया, अलाइन किया, अलाइन करने के बाद सारे स्लाइसेस को बाउंस भी कर दिया। और अगर हमें बाउंस नहीं करना है, मैनुअली चेंज करना है, तो हम जाएंगे अंडू, ये सिलेक्शन पे आ गए, next marker, next marker, previous marker, manually भी एडिट कर सकते हैं हम। करने के बाद इसने स्लाइस को सब बाउंस करके वापस से एक फाइल बना दिया। तो ये थे audio editing features. Music editing, ये मिडी फाइल्स के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। अगर मैं इंस्ट्रूमेंट लेता हूँ, एक इंस्ट्रूमेंट Double click, again double click, ये आ गया हमारे पास पियानो रोल। तो सी मेजर स्केल मैंने स्केल लॉक एक्टिव कर दिया, यहाँ पर भी यूज़ कर सकता हूँ मैक्रोस। तो मैं म्यूज़िकल एडिटिंग में अगर आ जाऊँ तो ये सारे फीचर्स यहाँ आ गए। तो इसमें भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं, एक एक करके आप यूज़ करके देख सकते हो। अगर आपको और इसके बारे में डिटेल में जानना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आपको ये सब कैसे यूज़ करना है बताऊंगा, क्योंकि कमांड्स इसमें बहुत सारे हैं। म्यूज़िक क्रिएशन, पार्ट, एक्सपेरिमेंट्स, बहुत कुछ है। Copy paste, select in between, और सबसे बेस्ट जो मुझे लगा है और मैं काफ़ी यूज़ भी करता हूँ, इसका ऐड इफेक्ट का सेक्शन। ये बनाना कैसे है, कैसे यूज़ करना है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे सपोज़ ये ट्रैक है, नॉर्मली हम क्या करते हैं, मुझे इसमें EQ चाहिए, मैं जाऊँगा एफएक्स में जाऊँगा, अपना EQ सर्च करूँगा। अगर मैं studio one का EQ use करूँ, ये studio one का EQ है, सर्च करके मैंने इस चैनल पर डाल दिया, ये मेरा EQ आ गया। लेकिन इसका मैक्रो मैंने बनाया हुआ है, शॉर्टकट है कंट्रोल वन, ये मेरा EQ इंसर्ट में आ गया एक सिंगल कमांड पे या सिंगल क्लिक पे। सेम चीज़ EQ एक और ऐड हो गया। सेकंड पे मैंने कंप्रेसर रखा हुआ है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले दो टूल EQ एंड कंप्रेसर, और एक इफेक्ट भी ऐड किया हुआ है रिवर्स रिवर्ब, जिसके लिए बहुत सारे कमांड्स हमको यूज़ करने पड़ते हैं नॉर्मली अगर इफेक्ट को क्रिएट करना है तो। लेकिन यहाँ सिंगल क्लिक में रिवर्स रिवर्ब इफेक्ट। तो ये थे इस studio one के मैक्रोस। तो इनको आप जितना ज़्यादा यूज़ करोगे उतना ज़्यादा आप फैमिलियर होगे इनके साथ, किसको कैसे यूज़ करना है आप मैनुअली यूज़ करो, और कैसे क्रिएट करने हैं वो भी मैंने आपको बताया है। और डिटेल में अगर आप चाहते हो मैं बताऊं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हो, तो मैं और डिटेल में कैसे मैक्रोस क्रिएट करना है और ये बाकी के जो हैं फीचर्स प्लस ये, ये सब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा अगर आप चाहते हो तो, क्योंकि वीडियो इसका काफ़ी लंबा बनने वाला है। होप आपको अच्छा लगा हो ये वीडियो। अगर अच्छा लगा तो आप लाइक एंड कमेंट कर देना, शेयर भी कर देना, और अभी तक आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि जब भी मैं नया वीडियो बनाऊँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। So thanks for watching, good bye.